बच्चों नमस्कार, गणित की कक्षा में आपका स्वागत है। बच्चों आज हम गणित की कक्षा में कक्षा दूसरी का अध्याय आठ भार के बारे में चर्चा ही करेंगे तथा कुछ अवधारणाएँ स्पष्ट करेंगे। आपको यहाँ पे एक चित्र दिखाई दे रहा है, तो बच्चों यह किस वस्तु का चित्र है? जी हाँ बच्चों, यह तराजू का चित्र है और आपने इसे किराना दुकान में या सब्जी के बाज़ार में देखा होगा। हम इससे क्या करते हैं बच्चों? तो हम इससे वस्तु के भार को नापते हैं। तो बच्चों आपको यहाँ जो चित्र दिखाई दे रहा है, क्या इसके पलड़े में कोई वस्तु रखी गई है या इसके दोनों पलड़े बराबर हैं? तो बच्चों अभी आप देखें यहाँ पे इसमें कोई वस्तु रखी गई नहीं है, तो इसके दोनों पलड़े बराबर हैं। अब बच्चों हमने इसके एक पलड़े में एक सेब को रख दिया, ये देखिए आपको दिखाई दे रहा है। तो बच्चों आपने देखा कि जैसे ही हमने उस पलड़े में सेब को रखा वह नीचे हो गया और दूसरा पलड़ा ऊपर हो गया। तो बच्चों ये क्यों हुआ होगा, आप ज़रा सोचिए। जी हाँ बच्चों, क्योंकि हमने वहाँ तराजू में सेब डाला जिसमें भार होती है और उसके भार के कारण वह पलड़ा नीचे चला गया और जो हल्की थी, जो दूसरा पलड़ा खाली था, वह ऊपर चला गया। तो हम देख रहे हैं बच्चों कि जो पलड़ा भारी होता है वह नीचे हो जाएगा और जो पलड़ा खाली होता है वह ऊपर हो जाएगा। यह देखिए आपको चित्र में भी दिखाई दे रहा है कि खाली पलड़ा ऊपर है और भारी पलड़ा नीचे है। आइए बच्चों हम एक और गतिविधि करके देखते हैं। अब बच्चों देखिए, मैंने इस तराजू के एक पलड़े में दो सेब को रख दिया और दूसरे पलड़े में मैंने तीन सेब को रख दिया। तो बच्चों आप देखिए कि जिस पलड़े में तीन सेब था वह नीचे आ गया और जिसमें दो सेब था वह ऊपर हो गया। तो इससे हम क्या निष्कर्ष निकाल सकते हैं बच्चों? जी हाँ, कि तीन सेब का वजन या तीन सेब का भार दो सेब के भार से अधिक था। वह अधिक भारी था इसीलिए वह नीचे हो गया और दो सेब हल्का था इसलिए ऊपर हो गया।
अब बच्चों हम एक और गतिविधि करके देखते हैं। तो ये देखिए बच्चों, आपको चित्र में दिखाई दे रहा है। अब हमने एक पलड़े में तरबूज को रख दिया और दूसरे पलड़े में हमने दो आम को रख दिया। आप सोचिए बच्चों, कौन सा पलड़ा नीचे जाएगा और कौन सा ऊपर। तो ये देखिए बच्चों, आपको चित्र में दिख रहा है कि जो तरबूज है वह नीचे आ गया और जो आम है जिसकी संख्या दो है फिर भी वह ऊपर चला गया। तो हम देख रहे हैं बच्चों कि यहाँ पे जो तरबूज है उसकी वज़न अधिक है, इसलिए वह नीचे आ गया और आम जिसकी वज़न हल्की है वह ऊपर चला गया। परंतु बच्चों आप ये देखिए कि आम की संख्या तो दो है और तरबूज की संख्या एक है, फिर भी वह नीचे चला गया चूँकि वह अधिक भारी था और आम चूँकि हल्का था, संख्या अधिक होने के बावजूद भी वह ऊपर चला गया। तो हम कह सकते हैं कि जो भी वस्तु अधिक भारी होती है वह पलड़े में नीचे जाएगी, चाहे उसकी संख्या कम हो या ज़्यादा, और जो वस्तु हल्की होगी वह ऊपर जाएगी, चाहे उसकी संख्या कम हो या ज़्यादा। अब बच्चों आप देखिए तो ध्यान से आप देखेंगे तो इसमें हमें एक और बातें नज़र आएंगी। दोनों जो पलड़े थे वह जिस डंडे से जुड़ा था उसके बीच में आपको एक डंडी नज़र आ रही होगी। अब बच्चों आप देखिए कि वह डंडी किधर जाती है, तो जो वस्तु भारी रहती है वह डंडी भी उसी ओर चली जाएगी। आप ध्यान से देखिए तो तरबूज यहाँ भारी है तो वह डंडी किस ओर झुक गई है बच्चों? तरबूज की ओर। तो हम उस डंडी को भी देख के पता लगा सकते हैं कि कौन वस्तु भारी है और कौन वस्तु हल्की है। अब बच्चों हम एक गतिविधि करके देखते हैं। तो बच्चों यहाँ पे आप देखिए मैंने एक तराजू लिया है। इसी प्रकार आपको भी एक तराजू लेना है। आप अपने आसपास के दुकान से कुछ समय के लिए इसे मांग के ले आइए, या फिर बच्चों आप इसे अपने शिक्षक की मदद से या अपने घर के बड़ों की मदद से घर में भी बना सकते हैं। अब बच्चों हम इस तराजू से एक गतिविधि करके देखते हैं। हम कुछ वस्तुएं यहाँ पे हम लेते हैं। तो बच्चों हमने वस्तुओं के आधार पे देखिए यहाँ पे एक तालिका बनाई है। यह तालिका आपके पाठ्यपुस्तक में भी है। तो इस तालिका के आधार पर हमें किस प्रकार गतिविधि करनी है मैं आपको बतलाता हूँ। तो बच्चों आप पहले क्रमांक में देखिए, हमने दो बीज और एक पेन लिया है।
हमें बताना है कि इनमें से कौन भारी है और कौन हल्का है। तो बच्चों, आप क्या कीजिए, जो आपने तराजू लिया था उस तराजू के एक पलड़े में दो बीज ले लीजिए। आप यहाँ पे किसी भी पेड़ या पौधे का बीज ले सकते हैं। तो आप यहाँ पे दो बीज ले लीजिए और एक पेन ले लीजिए। दोनों को अलग-अलग पलड़े में रख दीजिए। अब आपको देखना है कि उसमें से कौन अधिक भारी है और कौन हल्का है। आपको पहला कॉलम देखिए, हल्का का लिखा हुआ है, तो जो वस्तु उनमें से हल्की होगी उसे आप पहले क्रमांक में लिख दीजिए और जो भारी होगी उसे आप दूसरे क्रमांक में लिख दीजिए। जैसे आपको दूसरे में देखिए, आपको दिखाई दे रहा होगा एक पेंसिल और एक डस्टर दिया गया है। आपको एक पलड़े में एक पेंसिल को रख देना है और दूसरे पलड़े में डस्टर को रख देना है। जो हल्का होगा वो ऊपर आ जाएगा और जो भारी होगा वो नीचे आ जाएगा। तो आपको हल्के को पहले तालिका में और भारी को दूसरे तालिका में लिख देना है। इसी प्रकार नीचे देखिए, आपको और भी वस्तुएं दी गई हैं, इसे आप घर में करके देखिए, आपको बहुत मज़ा आएगा। और आप चाहें तो इसमें आप अपने दोस्तों की भी मदद ले सकते हैं। अब चलिए बच्चों, हम अगली गतिविधि में चलते हैं। अब बच्चों, हमको किसी वस्तु का भार पता लगाना है किसी छोटे वस्तु के आधार पर। तो बच्चों, मैंने यहाँ पे छोटी वस्तु के रूप में कंचे और बीज लिए हैं। आप अपनी सहूलियत के आधार पर कुछ और भी ले सकते हैं। अब बच्चों, आपको फिर से एक तालिका दिखाई दे रही है, जिसमें आप देखिए आपको एक डस्टर, दो पेंसिल, दो चौक, पेन और रबड़ लिखा हुआ दिखाई दे रहा है तथा दूसरी तालिका में आपको कंचे और बीज दिखाई दे रहे हैं। बच्चों, हमें वस्तुओं को कंचे के आधार पर नापना है। अर्थात बच्चों, हम एक पलड़े में तराजू के एक पलड़े में वस्तु को रखेंगे और दूसरे पलड़े में कंचों को रखेंगे। अब हमें कंचों की संख्या धीरे-धीरे बढ़ाते जानी है। बच्चों, हम कब तक बढ़ाएंगे? जब तक दोनों के वजन बराबर ना हो जाए। बच्चों, जैसे ही हम देखेंगे कि हमारा जो वस्तु है, जैसे उदाहरण के लिए पहला वस्तु डस्टर है, उस वजन के बराबर हमारे कंचे हो जाएंगे तो दोनों पलड़े आपस में क्या हो जाएंगे बच्चों? बराबर हो जाएंगे।
अब हमें कंचों की संख्या गिननी है और कंचों की संख्या यहाँ तालिका में लिख देना है। इसी प्रकार से आप इस गतिविधि को बीज के लिए भी दोहराइएगा और जो बीज की संख्या होगी उसे आप दूसरी तालिका में लिख दीजिएगा। बच्चों, आप इसे करके देखिए, आपको बहुत मज़ा आएगा। बच्चों, जो नीचे वस्तुएं दी गई हैं उन्हें भी आप इसी प्रकार से अभ्यास करके देखिए और जो कंचे और बीज की संख्या होगी उसे आप यहाँ पे तालिका में भर दीजिए। ये तालिका आपके पाठ्य पुस्तक में दी गई है। चलिए बच्चों, अब हम आगे चलते हैं। बच्चों, अब हमें अनुमान लगाना है कि किसी भी वस्तु का भार कितना होगा। बच्चों, हमें अनुमान लगाने के लिए हम अपने ही हाथों का प्रयोग करेंगे। बच्चों, जैसे मुझे एक डस्टर लेना है और अनुमान लगाना है कि इस डस्टर का वजन कितने कंचों के बराबर होगा। तो बच्चों, आप एक हाथ में डस्टर रख लीजिए और एक हाथ में कंचे रखिए और एक अनुमान लगाइए कि क्या ये दोनों का वज़न बराबर है। और जब आपको लगे कि हाँ, ये दोनों का वज़न बराबर है, तब आप कंचों की संख्या गिन लीजिए। अब इन संख्या को आपको तालिका में भरना है। तो बच्चों, यहाँ पे देखिए आपको तालिका दी गई है, उसमें कुछ वस्तुएं लिखी गई हैं जैसे डस्टर, चौक, पेंसिल, रबड़ और स्केल। तो आपको एक अनुमान लगाना है कि इन वस्तुओं का वजन या भार कंचे में कितना होगा। यह अनुमान लगा के आप देखिए। अब बच्चों, आपको इसी गतिविधि को फिर से दोहराना है, परंतु अब इस गतिविधि को आपको तराजू के माध्यम से दोहराना है और इन सभी वस्तुओं का फिर से भार निकालना है और देखना है कि कितनी संख्या में कंचे आते हैं। फिर बच्चों, आप तुलना कीजिएगा कि आपने जो अनुमान लगाया था और जो वास्तविक भार उसका आया है उसमें कितना अंतर आ रहा है। आपका अंतर जितना कम होगा बच्चों, उतनी खुशी की बात है, आपने भार निकालना सीख लिया। और अगर मान लीजिए कि अंतर थोड़ा बहुत अधिक है या अलग भी है तो निराश मत होइए बच्चों, आप अभ्यास करते जाएंगे, आपका अनुमान धीरे-धीरे सुधरते जाएगा। आप इसको करके देखिएगा।
अब बच्चों, आप जब अपने आसपास बाज़ार जाते होंगे, दुकान जाते होंगे या किसी हॉस्पिटल वगैरह में जाते होंगे तो आप देखते होंगे कि हम अलग-अलग माध्यम से क्या करते हैं, भार का मापन करते हैं। तो बच्चों, यहाँ मैं कुछ उदाहरण दे रहा हूँ कि हम किस आधार पर भार का मापन करते हैं। तो बच्चों, पहला तो मापन हो गया तराजू, जिसका अभ्यास हम लोगों ने अभी अभी किया। दूसरा देखिए बच्चों, आपको इस प्रकार की मशीन भी दिखाई देती होगी, जहां हम सामान को उस पे रख देते हैं और स्क्रीन पे हमको उसका वजन दिखाई देता है। यह आपको रेलवे स्टेशन, बस स्टैंड आदि जगहों पर दिखाई देता होगा। इसी प्रकार बच्चों, आप जब हॉस्पिटल वगैरह जाते होंगे तो आपको इस प्रकार से एक मशीन दिखाई देती होगी, जिसमें आपको खड़े करा दिया जाता है और आपका वज़न नापा जाता है। इसी प्रकार से बच्चों, आप देखे होंगे कि आप जब किराना दुकान, फल दुकान या अलग दुकान जाते होंगे तो आपको इस तरह से भी भार की मशीन दिखाई देती होगी, जिसमें हम वज़न को नापते हैं। बच्चों, अब आप सोचिए, क्या इन सभी के अलावा भी आपने कोई मशीन देखा है? तो उसे भी आप कॉपी में नोट कीजिए। अब बच्चों, हम आपसे मिलेंगे गणित की अगली कक्षा में कुछ नए अवधारणाओं के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।